कर्म कैसे क्रिएट होता है? जब आप एक परफेक्ट एक्सचेंज हो रहा है, आप और मैं सेम फ्रीक्वेंसी पे एक दूसरे की बातें को रिसीव कर पा रहे हैं, तो वहाँ पर इक्वल आदान प्रदान हो रहा है ऊर्जा का। इंटेंशन भी सेम है, फ्रीक्वेंसी भी हम दोनों की सेम है। आपने जिस एग्जाम्पल में कहा कि आप रिसीव करने के लिए तैयार नहीं हैं और मेरा इंटेंशन अच्छा है, बट मैं आपके ऊपर वर्ड्स के माध्यम से एनर्जी थोपे जा रही हूँ, तो वहाँ पर रिसीविंग टेंडेंसी नहीं है, तो क्या होगा, वहाँ पर एक एनर्जी कॉर्ड बन जाएगा जहाँ पर मैंने एक्सेसिवली दे दिया तो किसी ना किसी तरीके में मेरे जीवन में मैं मैं उसका विपरीत अनुभव करूँगी। मैंने दे दिया, अब उसका विपरीत मुझे एक्सपीरियंस करना ही होगा। तीसरी चीज़ जो हमें इस कर्म के बंधन से ऊपर उठने के लिए एक माध्यम बन जाता है वो है नॉन वायलेंस। नॉन वायलेंस यानी कि अहिंसा का भाव अपने अंदर उजागर करना। ऑफ कोर्स स्टार्टिंग स्टार्टिंग में जब हम ध्यान करना शुरू करते हैं और pssm में सबसे महत्व दिया जाता है अहिंसा को, तो हम यूजुअली उसको अपने खाने के स्तर पर ही देखते हैं कि you know हम करुणा भाव से जिस जिस जो बंदा जो भी हमें खाना खिला रहा है, जो भी खाना हमारे हाथ में प्लेट में परोसा जा रहा है वो शुद्ध सात्विक भोजन ही हो, जिस भाव से वो खाना खिलाया जा रहा है, जिस भाव से वो हम खाना खा रहे हैं, तो हम उसको नॉन वायलेंस यानी कि अहिंसा भाव को सिर्फ हम अपने नॉन किलिंग के पर्सपेक्टिव से हम देखते हैं। बट अहिंसा भाव एक बहुत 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 डीप कॉन्सेप्ट है जो हमें हर एक पल अपने जीवन में इम्प्लीमेंट करना है। हम अपने विचारों में, अपनी बातों में, अपनी भावनाओं में अपने आप को और दूसरों के प्रति बहुत कठोर होते रहते हैं। सेल्फ लव, इसलिए बहुत सारे लोग अभी सेल्फ लव का बहुत प्रचार कर रहे हैं, क्योंकि व्हेन आप अपने आप को अपने विचारों में ही दोष देते रहते हो तो आप अहिंसा का पालन नहीं कर रहे हैं, आप अपने ही प्रति अपने ही आत्मा की ऊर्जा को कम कर रहे हैं। तो उसका विपरीत जो आपने जो वो लो जो लो फीलिंग्स आपने बीज बोए हैं उसका एक्सट्रीम आपको बेयर करना ही है। तो दूसरे लोग को because आप वही अपने अंदर से वो क्रिएट करे जा रहे हो करे जा रहे हो, outer response also will be similar. तो अहिंसा भाव सबसे पहले हमें अपने आप के प्रति इम्प्लीमेंट करना है। तो सबसे पहले अहिंसा तो हमारे खाने में हो जाता है कि we start to adopt a शुद्ध सात्विक डाइट, कि हम सिर्फ शाकाहार भोजन खाना शुरू करते हैं। डाइट तो सबसे पहली चीज़ है, इसलिए pssm में अहिंसा को सबसे महत्व दिया जाता है कि आप कुछ करो ना करो, सबसे पहले तो आप अपने खाने के एंड पर तो आप वो जो हिंसा कर रहे हो दूसरों के प्रति, वो कर्म का जो बैलेंस है वहाँ पर करना शुरू कर दो। बट जब हम डीपर इसमें इसमें जाते हैं, जब हम डीपर जाते हैं अहिंसा के भाव में, दो प्रति के हिंसा हम करते हैं, एक अपने आप के प्रति और फिर दूसरों के प्रति। अपने आप के प्रति जब हम अपने आप के प्रति बहुत कठोर होना शुरू करते हैं, we we pull ourselves down, हम बोलते हैं हम नहीं कर सकते, मुझसे नहीं होगा, दूसरे लोग मुझसे बेटर हैं, तो वो वाला बीज ऑफ लो सेल्फ एस्टीम है, हम अपने आप के अंदर बोए जा रहे बोए जा रहे बोए जा रहे।
वही चीज़ जब हम किसी और के प्रति भी बोलते हैं कि वो अच्छा नहीं है, ये अच्छा नहीं है, वो हर वक्त ऐसे ही करते रहता है। This is a little different from non judgement, जहाँ पर हम किसी और को जज कर रहे हैं, because वहाँ पर हम अपने आप को कंपैरिजन करके हमारे ईगो कॉम्प्लेक्स बहुत ज़्यादा होता है। जब हम इंटरफेयर करते हैं वहाँ पर भी ईगो कॉम्प्लेक्स ज़्यादा होता है, बट एक्शंस के माध्यम से हम ज़्यादा वो करते हैं। बट नॉन वायलेंस हर स्तर पर होता है, फिजिकल, मेंटल एंड इमोशनल, यानी कि हमारे कार्यों में, हमने भावनात्मक क्षेत्र में और हमारे विचारों में। जब हम किसी के भी प्रति हम हिंसा हिंसा कर रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं पे कर्म के बीज हम अपने जीवन में बो रहे हैं। तो अगर हम इन दोनों चीज़ों, हम अगर इस पूरे कर्मा के गठबंधन से अगर हम बाहर उठना चाहते हैं, ऑफ कोर्स meditation जैसे आपने कहा, अवेयरनेस, जागरूकता बढ़ाना, बट इसको अपने जीवन में इम्प्लीमेंट करना, किसी को भी किसी के जीवन में हस्तक्षेप ना करना, क्रिटिसाइज़ ना करिएगा, जैसे है उसको स्वीकारना, इसको हम एक्सेप्टेंस भी कहते हैं, बट एक्सेप्टेंस में भी बहुत डीप लेवल्स हैं। तो हमें जो मोटा मोटा जो हमें ये समझना है कि किसी भी एक्शन को, किसी भी विचार को, किसी भी भावना को किस इंटेंशन से हम उसको फील कर रहे हैं, सोच रहे हैं, कार्य कर रहे हैं, उसके विपरीत ऑपोजिट एक्सपीरियंस भी हमें एक्सपीरियंस करना होगा। जो भी आप कर रहे हैं, तो बाइबल में एक बहुत अद्भुत तरीके से लिखा है, do unto others as you as you would like to do to yourself. आप दूसरों के साथ वैसे ही व्यवहार कीजिए जैसे आपको अपने आप के साथ पसंद है। तो अगर आप चाहते हैं कि लोग आपको बहुत रिस्पेक्ट करें, लोग आपको बहुत प्यार करें, और आप चाहते हैं कि आप सबका आप सबका भला चाहते हैं, तो आप शुरुआत कीजिए, आप वो कार्य करना शुरू करना। तो कर्म सिद्धांत बहुत बड़ा लंबा चौड़ा इक्वेशन कि जो मैंने दिया मुझे वापस करना है। हम नहीं जानते कि पास्ट में हमारे लाइफ में क्या क्या हुआ है, हमें ये पता है right now in the present moment मेरा जीवन मुझे कैसे जीना है। अभी आपके पास समय है कि जो फ्यूचर में जो आप क्रिएट करना चाह रहे हो, आप किस प्रकार का क्रिएशन करना चाहते हो, हमारे ऊपर है। तो अगर हम non judgement, non interference and non violence के पॉइंट ऑफ व्यू से एक ग्रैंड मिडिल मिडिल पाथ अपनाएं, एक स्वर्णिम मध्यम मार्ग, यानी कि अगर हमें किसी को अपना अपना भाव व्यक्त करना भी है, सही समय, सही सिचुएशन, सही परिस्थिति और सही शब्दों के माध्यम से हमें अपनी भावनाओं को व्यक्त करना है। अगर हमें किसी को फीडबैक भी देना है, let's say we are in an office environment, हमें कब, कहाँ, कैसे इसका जो इसकी इसके प्रति जो जागरूकता है वो बढ़ानी है। We can't we we can, जब तक ये मुझे ये वाला पार्ट बहुत अच्छा लगता है भगवत गीता में, Uh, सुकर्म एंड कुकर्म। तो अच्छे कर्म भी होते हैं, बुरे कर्म भी होते हैं, बट श्री कृष्ण भगवान अकर्म की स्थिति को कर, कार्य करने को कहते हैं। एक नॉन जजमेंट, एक डिटैच स्टेट में जो भी हो रहा है एक साक्षी भाव से देखते हुए अपना कार्य करना। तो आप इन्वॉल्व भी हो, हम पूरी तरह से इन्वॉल्व होके अपना कार्य करेंगे, बट किसी के साथ भी अटैचमेंट ना लेते हुए। तो ऑफ कोर्स हम उसको फल के साथ जोड़ते हैं, कि मैंने बहुत हार्डवर्क किया है, मैंने बहुत एफर्ट लगाया है, तो परिणाम ऐसे होना चाहिए। हम सिर्फ वहाँ तक ही देखते हैं। पर जो भी कार्य हम करें पूर्ण जागरूकता से करें कि केवल ये एक अनुभव मात्र, ये हमारे जीवन में एक परिस्थिति आई है तो हम क्या बेस्ट उस सिचुएशन में कर सकते हैं, क्या बेस्ट बात कर सकते हैं, क्या तो इसमें वाक क्षेत्र का सब्जेक्ट आ जाता है, क्या बेस्ट हम सोच सकते हैं उस सिचुएशन में, यहाँ पर संकल्प शक्ति का कॉन्सेप्ट आ जाता है, क्या बेस्ट हम कार्य कर सकते हैं, यानी कि कितना आप एक साक्षी भाव से कार्य कर सकते हैं। इस स्थिति में जब हम कार्य करना शुरू करते हैं, हम रियली धीरे धीरे एटलीस्ट एक कदम आगे बढ़ते एक अकर्म स्थिति में जीना। कर्मा का जो कॉन्सेप्ट है है तो बहुत लंबा, इसके बारे में इतने सारे बुक्स लिखे गए हैं, बट जो बेसिक चीज़ जो हमें समझनी है, ये कोई दंड नहीं है। कोई हमें बैठकर हमें जज करके नहीं बोल रहा आप क्या कर रहे हैं क्या कर नहीं कर रहे हैं वो आपके लिए सही या गलत है। आप क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, आप खुद अपने जीवन के मालिक हैं और आप खुद क्रिएटर हैं और आप डिफाइन करते हैं कि ये इसके प्रति जो एनर्जी बैलेंस मुझे करना है वो विपरीत परिस्थिति में अनुभव करूँगी।